Good morning Pahadi YouTube family. सबसे पहले आपको पहाड़ों की इन खूबसूरत वादियों से प्यार भरा नमस्कार। और देखिए मस्त धूप आई हुई है, क्लीन व्यू देखने को मिल रहा है, एक भी बादल आज आसमान में नहीं है। व्यू में मज़ा आ गया। आप लोगों को ऐसा लगा हमें कमेंट में बताइएगा।
नमस्कार दोस्तों, तो कैसी है मेरी पहाड़ी यूट्यूब फैमिली? I hope आप सभी अच्छे और स्वस्थ होंगे। दोस्तों ब्लॉग let start कर रहा हूँ। सुबह का आपने मौसम देखा होगा, शानदार नज़ारे देख सुबह देखने को मिल रहे थे। धूप आज बढ़िया खिली हुई है सुबह से ही, बादल आसमान में एक भी नहीं है। तो ब्लॉग स्टार्ट करते हैं। मुझे जाना है चौखुटा साइड पे, तो चलते हैं चौखुटा साइड पे और आपको काम शेयर करता हूँ आपके साथ कि कितना यहाँ पर काम हो चुका है। और कल का ब्लॉग नहीं दिखा तो ज़रूर देखें, काफ़ी अच्छा चौखुटा पे काम चल रहा है, लेंटर की तैयारी चल रही है। तो ब्लॉग स्टार्ट करते हैं। चैनल में पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल का सब्सक्राइब जरूर करिएगा ऐसे ही आने वाले लेटेस्ट ब्लॉग के लिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो फ्रेंड अभी दोपहर के समय में कुछ इस प्रकार का व्यू आ रहा है, हल्की हल्की हवा बह रही है, काफ़ी अच्छा लग रहा है। दो चार दिन के बाद बढ़िया धूप देखने को मिल रही है।
तो फाइनली घर से निकल चुके हूँ। घर से निकलने के बाद मैं पहुँचा हूँ भटेलिया मार्केट पे। यहाँ पे हम आए हैं काम से। बच्चों ने टीवी ख़राब कर दी थी, उसका एक बटन तोड़ दिया था, तो उसी को रिपेयर कराने हुए आए हुए हैं। और भटेलिया में मस्त अभी चहल पहल बनी हुई है। और मैं आपको शॉप दिखाता हूँ जहाँ पे हम आए हुए हैं। तो ये देखिए दोस्तों, इस शॉप में हमने ये टीवी रिपेयर करनी है, उसके बाद निकलेंगे चखोटा के लिए। दोस्तों भटेलिया से निकलने के बाद मैं पहुंच चुका हूं चखोटा वाली साइड पे और सेटरिंग कार्य यहाँ पर जारी है। साथ में नीचे वाली साइड पे ढोया जा रहा है पत्थर। मौसम बिल्कुल साफ़ है, क्लीन धूप है, काम करने के लिए अच्छा हो रहा है। कल भी यहाँ पर अच्छा काम हुआ और आज भी अच्छा काम हो रहा है। इसी तरह मौसम शांत दे तो एक दो दिन में लेंटर डल जाएगा। और यहाँ पर पीछे हो रही रिटेनिंग वॉल नींव की खुदाई। ये देखिए दोस्तों, मस्त काम यहाँ पर हो रहा है, बढ़िया काम हो रहा है यहाँ पे। और आप लोगों को काम कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर शेयर करिएगा। Mukteshwar एरिया में अगर आप काम करवाना चाहते हैं तो आप कांटेक्ट कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको नंबर मिल जाएगा। और व्यू काफ़ी मस्त देखने को मिल रहा है दोपहर के समय में, बढ़िया धूप खिली हुई है। इस प्रकार के नज़ारे, इस प्रकार का व्यू आ रहा है अभी दोपहर के समय में। देखिए एक भी बादल नहीं दिखेगा आपको दूर दूर तक। और देखिए दोस्तों, ये पीछे हो रही है रिटेनिंग वॉल की नींव की खुदाई। काफ़ी हार्ड रॉक यहाँ पर लगी हुई है, काफ़ी मशक्क़त यहाँ पर करनी पड़ रही है। तो दोस्तों काम यहाँ पर चला हुआ है, लगभग एक घंटा रह गया अभी छुट्टी होने के लिए। और काम आपने देखा किस प्रकार यहाँ पर काम हो रहा है। सेटरिंग हमारी लगभग कंप्लीट हो जाएगी, अगर रहेगी तो थोड़ी बहुत कुछ रहेगी।
व्यू तो काफ़ी मस्त देखने को मिल ही रहा है आज, बादल तो एक भी देखने को नहीं मिला आज अभी तक। और देखिए रिटेनिंग वॉल की नींव की खुदाई पीछे हो रही है। जितनी जल्दी ये भी हो जाएगी उतनी जल्दी यहाँ पर रिटेनिंग वॉल चिनाई स्टार्ट हो जाएगी, क्योंकि फिर मिट्टी खिसकने का भी डर है। और काफ़ी बढ़िया माहौल, काफ़ी बढ़िया मौसम अभी बना हुआ है। और धीरे धीरे धूप अब जाएगी ऊपर को पहाड़ियों पे। और काफ़ी मजबूत पत्थर लगा है दोस्तों, बड़ी मेहनत लग रही है पत्थर को काटने में। तो देखिए फाइनली दोस्तों इस प्रकार का काम यहाँ पर हो रहा है। ये पूरा एरिया हमने जल्दी कवर करना है ताकि ऊपर से मिट्टी फिर ना खिसके। और सेटरिंग कार्य हमारा लगभग इतना हो चुका है शाम के छुट्टी के समय में, तो लगभग छुट्टी हो ही जाती है दोस्तों, दो चार मिनट रह गए हैं। इस प्रकार का काम आज यहाँ पे देखने को मिला। और धूप देखिए धीरे धीरे जाती हुई पहाड़ियों से ऊपर। तो हम भी निकलेंगे अब घर की तरफ को।
चल रहा हूँ अब घर की तरफ को। काफ़ी शानदार व्यू आ रहा है, देखिए सामने होने वाला है सनसेट। तो ये है हमारा चखोटा मंदिर, बहुत बार मैंने दिखाया है, आप लोग तो जानते हैं। मस्त व्यू आ रहा है अभी शाम के समय में, पूरे दिन भर बढ़िया धूप आई हुई है। तो निकलते हैं कसैलेक की तरफ को।
दोस्तों फाइनली मैं पहुंच चुका हूं कसैलेक मार्केट पे और शाम का वक्त है और सुहाना मौसम पहाड़ों पे, मस्त नज़ारे देखने को मिल रहे हैं। और सामने है Mukteshwar घाटी। Mukteshwar घाटी में भी आज खूबसूरत व्यू देखने को मिल रहा है और हिमालय देखने को मिल रहा है। देखिए अभी भी हल्का हल्का हिमालय विजिबल है। तो ये था माहौल अभी, तो चलेंगे घर के लिए। तो फाइनली दोस्तों पहाड़ों पर हो चुकी है रात, अंधेरा पूरे पहाड़ियों पर छा चुका है। सभी ने अपने घरों की लाइट जला दी है और हम भी घर पे बैठे हुए आग सेक रहे हैं यहाँ पे। तो ये था हमारा दिन भर का ब्लॉग। आप लोगों को कैसा लगा कमेंट में शेयर करिएगा। तो मिलते हैं अपने अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए जय हिंद।